नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। आइए आज हम सभी भक्ति काल से उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ते हैं जो पंक्तियां पूछी जाती हैं, रचनाओं से संबंधित कुछ पंक्तियां और उपनाम जो पूछे जाते हैं, इन प्रश्नों को आज की प्रश्नोत्तरी में लेंगे। इसी के साथ और महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रश्नोत्तरी करेंगे। तो चलिए पहले प्रश्न पर चलते हैं। आज का पहला प्रश्न है रामकाव्य धारा। पहला प्रश्न, जाके प्रिय न राम वैदेही, सो नर तज कोटि वैरी सम, जदपि परम स्नेही। यह किस काव्य ग्रंथ की उक्ति है? तो यह किस काव्य ग्रंथ से ली गई उक्ति है? रामचरितमानस, कवितावली, विनय पत्रिका, दोहावली। तो यह उक्ति जो है आपकी विनय पत्रिका से ली गई है। आपको सही विकल्प लगाना है विनय पत्रिका, स आपका सही विकल्प होगा। इसी तरह से अगला प्रश्न जो होगा, केशव कही न जाई का कहिए, पंक्ति किसकी है? अब यह पंक्ति किसकी है? तुलसी की, केशवदास की, रैदास की या प्रियादास की? तो तुरंत आप देख लिए, केशव के बारे में तुलसीदास जी ने कहा है, तो यह पंक्ति तुलसी की है, अविकल्प सही है। इसी तरह से यदि इस्लाम न भी आया होता तो भी भक्ति साहित्य का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज, किसकी पंक्ति है? यह बहुत बार परीक्षाओं में पूछी गई है। इस तरह से ऐसे प्रश्नों को जरूर याद रखेंगे। तो इस तरह से यह अगर पूछा जाए बारह आना सत्य है, बारह अर्थात दस के बाद, हजार के बाद, तो जो हजार के बाद आए वह क्या है? हजारी, हजारी प्रसाद। इस तरह से आप इसको याद रखेंगे, हजारी प्रसाद। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आज का है, कवित्व विवेक एक नहीं मोरे, किसकी पंक्ति है? कवित्व विवेक एक नहीं मोरे किसकी पंक्ति है? घनानंद की, कबीर की, रामानंद की, तुलसीदास की। तो यहाँ पर आपको सही विकल्प मिल गया है, यह पंक्ति तुलसीदास की है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है, सीताराम को युगल सरकार का संबोधन कौन से मत के लोग देते हैं? युगल सरकार का, सीताराम को युगल सरकार का संबोधन कौन से मत के लोग देते हैं? हरिदासी, सखी संप्रदाय, श्री संप्रदाय, स्वसुखी शाखा। इस तरह से आपको सही विकल्प मिल गया है, स्वसुखी शाखा के लोग सीताराम को युगल सरकार कहते हैं, युगल सरकार। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का जो है, भक्तमाल के टीकाकार निम्नलिखित में से कौन हैं? नाभादास, प्रियादास, अग्रदास, तुलसीदास। तो भक्तमाल के टीकाकार जो हैं निम्नलिखित में से प्रियादास माने जाते हैं। तो आपका ब विकल्प सही होगा, प्रियादास।
अगला प्रश्न देखते हैं, रामचरितमानस में वक्ता श्रोता युग्म कितने हैं? यह प्रश्न कई बार पूछा गया है। रामचरितमानस में वक्ता श्रोता कितने हैं? वक्ता श्रोता युग्म जो पूछा गया, युग्म कितने हैं? दो हैं, तीन हैं, पांच हैं, चार हैं। तो वक्ता श्रोता युग्म जो है चार माने गए हैं रामचरितमानस में, चार बार आते हैं ऐसे युग्म। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का है, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता के रचनाकार कौन हैं? अब दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता जब पढ़ी जाएगी तो उसको नंददास पढ़ेंगे कि गोकुलदास पढ़ेंगे कि तुलसीदास पढ़ेंगे कि प्रियादास पढ़ेंगे? तो आप देख लीजिए कौन पढ़ेंगे, तो यह पढ़ेंगे गोकुलदास जी। तो उत्तर आपका सही होगा, कौन है? गोकुलदास। चलिए, प्रियादास दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता गोकुलदास ने की है। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का जो है, साखी सबदी दोहरा कहीं कहीं उपखान, भगत निरूपहि भगत कलि निंदहि वेद पुराण, किस कवि की पंक्तियां हैं? तुलसीदास की, रसखान की, कबीर की, रैदास की। तो इस तरह से साखी सबदी दोहरा की बात की जा रही है, तो यह पंक्ति जब आए तुलसीदास, रसखान, कबीर, रैदास, किसकी पंक्तियां हैं? तो यह पंक्ति जो है तुलसीदास की पंक्ति है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। मातु पिता जग जाई तजो, विधियून लिखो कुछ भाल भलाई, ये पंक्तियां तुलसी के किस काव्य ग्रंथ से ली गई हैं? तुलसी ने अपने बारे में लिखा है कि जग को भी विधि को भी दया नहीं आई कि मेरे भाग्य में कुछ भलाई लिख देता। तो इस तरह से जो इन्होंने लिखा है, राम के दरबार में यह रचना भेजने के लिए लिखा था और इस रचना को में इन्होंने विनय किया है, स्तुति की है। तो मात पिता जग जाए त्यजो, जैसे मेरा जन्म हुआ जग में, मेरे माता पिता ने मुझे छोड़ दिया, इसके बाद संसार को भी, ईश्वर को भी मुझ पर दया नहीं आई कि मेरे भाग्य में कुछ अच्छी बातें लिख देता। इस तरह से भावना विनय अनु अनुदो अनुमोदन करने वाले, विनय अनुनय करने वाले कौन हैं? यह विनय पत्रिका रचना में उन्होंने किया है। तुलसीदास ने विनय पत्रिका से यह रचना ली गई है। इसी तरह से अगला प्रश्न है, कहें बिनु रहे न परत, कहें राम रस न परत, यह पंक्ति किस काव्य ग्रंथ से ली गई है? तो यह पंक्ति जो ली गई है, आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यह रामचरितमानस से, दोहावली से, गीतावली से, विनय पत्रिका से। तो यह पंक्ति विनय पत्रिका से ली गई है। यह पंक्ति भी विनय पत्रिका से ली गई है। तो आपका विकल्प सही हुआ द। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आज का जो है, किस कवि को हिंदी का जातीय कवि कहा जाता है? किस कवि को हिंदी का जातीय कवि कहा जाता है? तो जातीय कवि राम बोला, ऐसे नाम जब आ जाए तो तुरंत आप समझेंगे, जात पात पूछे नहीं कोई, हरि का भजा सो हरि का होई। तो जाति पात का अंत करने वाले जातीय कवि कौन है? तुलसीदास। तुलसीदास। इसी तरह से अगला उत्तर होगा, अगला प्रश्न आपके सामने आ गया। हिंदी काव्य की सब प्रकार की रचना शैली के ऊपर गोस्वामी जी ने अपना ऊंचा आसन प्रतिष्ठित किया है। यह उच्चता और किसी को प्राप्त नहीं है। यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है? रामचंद्र शुक्ल का, धीरेन्द्र वर्मा का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का, नागेंद्र का, डॉक्टर नागेंद्र का। तो इस तरह से जब पूछा जाए तो तुरंत आप बताएंगे हिंदी काव्य जैसे ही पूछा जाए तो रामचंद्र शुक्ल। हिंदी काव्य की सब प्रकार की रचना शैली के ऊपर गोस्वामी जी का ऊंचा स्थान है। ऊंचा स्थान किसने माना इनका? रामचंद्र शुक्ल ने माना। तो आपका अविकल्प सही होगा, अविकल्प। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। तुलसी ने कलयुग का वर्णन रामचरितमानस के कौन से कांड में किया है? यह प्रश्न भी कई बार पूछा गया है। बाल कांड में, अयोध्या कांड में, अरण्य कांड में, उत्तर कांड में। तो आप इसको देखिए, इसका सही उत्तर है उत्तर कांड में। रामचरितमानस के कौन से कांड में कलयुग का वर्णन किया है? उत्तर कांड में। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो आपके सामने आ गया है, तुलसीदास कृत पार्वती मंगल में कितने छंद हैं? 150 छंद हैं, 224 छंद हैं, 164 छंद हैं, 220 छंद हैं। तो यहाँ आप देखें पार्वती मंगल में जब पूछा जाए तो पर्वत जो है, पर्वत चौंसठ कलाओं से युक्त होते हैं। तो आप ऐसे याद रखेंगे, पर्वत क्या होते हैं? चौंसठ कलाओं से युक्त होते हैं, हरे भरे रंगीले सुनहले मोती जैसे। तो चौंसठ कलाएं जो होती हैं एक सौ चौंसठ, इस तरह से आप उत्तर लगाएंगे ब विकल्प एक सौ चौंसठ। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, विनय पत्रिका में कितने पद हैं? विनय पत्रिका में कितने पद हैं? 250, 400, 300, 700। अब विनय पत्रिका की बात की जा रही है, कितने पद हैं विनय पत्रिका में? विनय के कितने पद हैं? विनय पत्रिका में विनय के कितने पद हैं? तो विनय पत्रिका में विनय के 300 पद हैं, 300। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रामचरितमानस की टीका किसने की? महेंद्र रामचरण, हरि चरण दास, जानकी दास, किशोरी दास। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। निम्नलिखित में से इसमें चार विकल्प जो दिए गए हैं, आपका अ विकल्प सही है, महेंद्र रामचरण ने रामचरितमानस की टीका लिखी।
महेंद्र रामचरण ने रामचरितमानस की टीका लिखी। अगला प्रश्न है, तुलसीदास किस शासक के समकालीन थे? तुलसीदास किस शासक के समकालीन थे? अलाउद्दीन खिलजी के, सिकंदर लोदी के, अकबर के, शेरशाह के। तो सही विकल्प आपको मिल गया है, अकबर के समकालीन तुलसीदास माने जाते हैं। इसी तरह से अगुने सगुने नहीं कछु भेदा, इस उक्ति के कवि हैं। इस उक्ति के कवि हैं अगुने सगुने नहीं कछु भेदा। ऐसी उक्तियाँ कौन कही है? हमेशा याद रखेंगे, तुलसीदास ने कही है, अगुने सगुने नहीं कछु भेदा भेदा। इस तरह से अगला प्रश्न है, तुलसीदास की किस रचना में उनका भक्त रूप प्रकट हुआ है? रामचरितमानस में, विनय पत्रिका में, गीतावली में, रामलला नहछू में। किस पंक्ति में, किस रचना में तुलसीदास की किस रचना में उनका भक्त रूप जो है, उनका भक्त रूप प्रकट हुआ है? तो उनका भक्त का रूप भगवान के लिए भक्ति की है, विनय किया है, वह किसमें किया है? विनय पत्रिका में। किसमें किया है? विनय पत्रिका में। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की गुरु परंपरा सही क्रम का कौन सा विकल्प है? माधवाचार्य, रामानंद, नरहरदास, तुलसीदास, रामानंद, अनंतानंद, नरहरदास, तुलसीदास, रामानंद, माधवाचार्य, नरहरदास, तुलसीदास, रामानंद, नरहरदास, अनंतनाथ, तुलसीदास। ये पंक्तियाँ बनाई गई हैं, इसमें से सही जो है रामानंद, अनंतदास, नरहरिदास, तुलसीदास। यह ब विकल्प आपका सही है जो गुरु परंपरा का सही क्रम बताता है। इसी तरह से अगला प्रश्न है, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए, यह पंक्ति किसकी है? सेनापति की, रहीम की, टोडरमल की, सूरदास की। तो यह पंक्ति जब पूछी जाए तो आप तुरंत पत्र के जवाब में लिखा था, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए। तो यह पंक्ति जवाब में लिखा था, पत्र के जवाब में किसने लिखा था? अब्दुल रहीम खान खाना रहीम दास ने लिखा था। इसी तरह से अगला प्रश्न है, रामलला नहछू की भाषा कौन सी है? अवधी, मगधी, बघेली, ब्रज। अब रामलला नहछू की भाषा पूछी जा रही है तो तुलसीदास की रचनाएं दो भाषाओं में मिलती हैं, अवधी में और ब्रज में। लेकिन यह भाषा जो है रामलला नहछू जो है अवधी में लिखा गया है, अवधी भाषा में लिखा गया है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। कलि कुटिल जीव तुलसी भये वाल्मीकि अवतार धरी, पंक्ति के रचयिता कौन है? अब कलि कुटिल तुलसी भये, तो यह पंक्ति के रचयिता जो हैं नाभादास, नंददास, सूरदास, कृष्णदास। सही विकल्प आपको मिल गया है, सही विकल्प आप लगा लीजिए, अ है नाभादास। इसी तरह से सीतायन के रचनाकार का नाम क्या है?
राम प्रिया शरण दास, तुलसीदास, लालदास, नाभादास। सीतायन, अब सीतायन जो है राम प्रिया शरण दास ने लिखी है, तो इसलिए सीतायन, सीता का अयन इस तरह से कह सकते हैं। राम प्रिया शरण दास, राम प्रिया शरण दास ने लिखी है। अगला है दृष्टांत बोधिका के रचयिता हैं। दृष्टांत बोधिका रामचरण दास, नाभादास, कृष्णदास, तुलसीदास। अब दृष्टांत बोधिका जो लिखा है यह कौन लिखा है इसके बारे में बताना है। तो यह उत्तर आपको मिल गया, आप उत्तर लगा लीजिए। अब विकल्प आपका सही है रामचरण दास। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज का अगला प्रश्न है, वेद धर्म दूर गए भूरि चोर भूप गए, किसकी पंक्तियां हैं? कबीरदास की, तुलसीदास की, सूरदास की, रैदास की। तो यह भी पंक्ति आप समझ गए होंगे, ऐसी पंक्तियां किसने लिखी हैं? तुलसीदास ने। तो आपका ब विकल्प सही है, तुलसीदास उत्तर आपका होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, आध्यात्म रामायण और राम रासो किसके ग्रंथ हैं? अध्यात्म रामायण और राम रासो की बात जब की जाए तो तुरंत आप देख लेंगे अध्यात्म रामायण और राम रासो तो कौन होगा। चार विकल्प दिए गए हैं, प्राणचंद चौहान, माधव दास चारण, नंददास, हृदय राम। तो यहाँ सही विकल्प आपका होगा माधवदास चारण, माधवदास चारण। इसी तरह से कवि केशवदास को तुलसी के समकालीन किसने माना है? कवि केशवदास को तुलसी के समकालीन मानने वाले कवि कौन हैं? तो उसके बारे में बताना है आपको। तो चार विकल्प दिए गए हैं, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विश्वनाथ प्रसाद, डॉक्टर नगेंद्र। तो कवि केशवदास को तुलसीदास के समकालीन मानने वाले आचार्य हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो अ विकल्प आप सही कर लीजिए, अ विकल्प। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। हिंदी में रामकाव्य धारा के प्रवर्तन का श्रेय किसे जाता है? हिंदी में जो रामकाव्य धारा का प्रवर्तन किया गया है इसका प्रस्तोता या प्रथम श्रेय किसे जाता है? तो हिंदी में रामकाव्य धारा के प्रवर्तन का श्रेय रामानंद को जाता है। तो लिखा गया है, भक्ति द्राविड़ी उपजी लाए रामानंद, भक्ति द्राविड़ी उपजी और लाए रामानंद, ऐसी पंक्ति भी आती है, इसको भी याद रखना। अगला प्रश्न है, तुलसीदास को कलिकाल का वाल्मीकि किसने कहा था? अब कलिकाल का वाल्मीकि आचार्य शुक्ल ने, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, नाभादास ने, अकबर ने। तो तुलसीदास को कलिकाल का वाल्मीकि किसने कहा है? तुलसीदास को कलिकाल का वाल्मीकि नाभादास जी ने कहा है। किसने कहा है? नाभादास जी ने कहा है। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का है, सिद्धांत पंचमात्रा किस भक्त की रचना है? रामानंद की, राघवानंद की, नंददास की, हरिदास की।
चार विकल्प दिए गए हैं। सिद्धांत पंचमात्रा जो चार विकल्प दिए गए हैं इसमें से एक विकल्प सही है, आप सही विकल्प लगा लीजिए, वह विकल्प आपका सही है, राघवानंद जी। इसी तरह से अगला प्रश्न है, तुलसी की किस रचना में भ्रमरी गीत का प्रसंग आया है? तुलसी की किस रचना में भ्रमर गीत का प्रसंग आया है? गीतावली में, जानकी मंगल में, कवितावली में, कृष्ण गीतावली में। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें वह विकल्प आप सही कर लीजिए, तुलसी की कृष्ण गीतावली में भ्रमर गीत प्रसंग आया है। आज का अंतिम प्रश्न है, लोटा तुलसीदास को लाख टकों का मोल पंक्ति किसकी है? अग्रदास की, होल राय की, प्रियादास की, रहीम की। लोटा तुलसीदास को लाख टकों का मोल यह किसकी है? तो यह जो है होल राय की पंक्ति है, होल राय ने यह लिखी है। पौरुषेय रामायण के रचयिता का नाम बताइए। पौरुषेय रामायण के रचयिता का नाम बताना है। प्राणचंद चौहान, सेनापति, नरहरि बारहट, माधवदास चारण। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका है पौरुषेय रामायण के रचयिता नरहरि बारहट जी हैं, नरहरि बारहट जी माने जाते हैं। अगला प्रश्न आज का जो है, अगला प्रश्न, रामावत संप्रदाय के रामावत संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तुलसीदास, रामानुजाचार्य, माधवाचार्य, रामानंद। इस तरह से रामावत संप्रदाय की जब बात की जा रही है तो आपको तुरंत समझ लेना है कि रामावत संप्रदाय क्या है। रामावत संप्रदाय रामानंद जी से संबंधित है। रामावत संप्रदाय जब भी बात की जाए रामानंद जी को याद करना है। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का है, राघवानंद किसके गुरु थे? राघवानंद किसके गुरु थे? रामानंद के, सहजानंद के, अनंतानंद के, रामानुजाचार्य के। तो राघवानंद जो गुरु थे रामानंद के गुरु माने जाते हैं, रामानंद के गुरु माने जाते हैं। इसी तरह से अगला प्रश्न है, रामानंद वर्णाश्रम व्यवस्था को समाज के लिए स्वीकार करते थे किंतु उपासना के क्षेत्र में नहीं, यह मत इनमें से किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी का, डॉक्टर नगेंद्र का, आचार्य शुक्ल का, परशुराम चतुर्वेदी का। तो सही विकल्प आपके सामने आ गया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का यह कथन है। यह कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज का अगला प्रश्न जो है, तुलसीदास ने कौन सी रचना काल काली काल में कलिकाल में मुक्ति पाने हेतु लिखी? कलिकाल से मुक्ति जो उन्होंने पाना चाहते थे वह कौन सी रचना लिखी? इसमें सही रचना आपको बताना है।
कलिकाल से मुक्ति के लिए कौन सी रचना लिखी? कवितावली, विनय पत्रिका, रामाज्ञा प्रश्नावली, हनुमान बाहुक। तो कलिकाल से मुक्ति के लिए उन्होंने लिखा है विनय पत्रिका। विनय पत्रिका और विनय पत्रिका को राम के दरबार में भेजा था। तो इस तरह से यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। कलिकाल से मुक्ति पाने के लिए उन्होंने लिखा था विनय पत्रिका। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस की रामचरितमानस की रचना आचार्य शुक्ल के अनुसार कितने समय में हुई? रामचंद्र शुक्ल जी कितने समय में मानते हैं? तो रामचंद्र रामचरितमानस की रचना दो वर्ष में हुई, चार वर्ष तीन माह में हुई, दो वर्ष सात माह में हुई, तीन वर्ष में हुई। तो सही विकल्प आपका है दो वर्ष सात माह, दो वर्ष और सात महीने। तो आपका विकल्प स सही है, स विकल्प आपका सही होगा। इसी तरह से अगला प्रश्न है, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? अब कांड पूछा जाए तो सात कांड हैं। यहाँ कई विकल्प दिए गए हैं, सात कांड हैं। इसके लिए आप लिख सकते हैं बायो अकस लव, बायो अकस लव। तो जब यह लिखेंगे तो इससे क्या मतलब है? बा से बाल कांड, यो अयोध्या कांड, अ अरण्य कांड, क किष्किंधा कांड, स सुंदर कांड, ल लवकुश कांड और अंत में उत्तरकांड, बायो अकस लव। इस तरह से आप इसको सरल रूप में जान सकते हैं। तो सातवां प्रश्न आपका जो है, सात कांड हैं, कभी भी पूछा जाए तो सात कांड इसी तरह से बता देने हैं। अगर कभी पूछा जाए तुलसीदास के कितने जो है ग्रंथ प्रमाणित माने जाते हैं, तो तुलसीदास के बारह ग्रंथ प्रमाणित माने जाते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ हुई? अब यहाँ यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण बन जाता है कि रामचरितमानस एक प्रश्न पूछा ही जाता है, या तो रामचरितमानस के उत्तरकांड में किस किसका वर्णन है, कलयुग का वर्णन है, रामचरितमानस में कितने कांड हैं, या इस तरह से रामचरितमानस कब लिखा गया। तो रामचरितमानस से संबंधित एक प्रश्न आता ही है, तो आप कमेंट करके बताएंगे तो रामचरितमानस से जितने भी प्रश्न बनते हैं संपूर्ण प्रश्नों की एक श्रृंखला जरूर लेकर आएंगे। लेकिन इससे पहले आप मुझे कमेंट करके बताएं कि हाँ सर जी, आप रामचरितमानस के समस्त प्रश्नों की श्रृंखला हमें दीजिए। अवश्य ही आपकी बात सुनी जाएगी। Hindipedia टीम आपके हर कमेंट के लिए तत्पर रहती है। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं।
कि रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ हुई, यह प्रश्न है। तो कब प्रारंभ हुई? तो सीधे सीधे आपका उत्तर है 1631 बी में, 1631 बी में। इस तरह से आप सही विकल्प लगा सकते हैं 1631 में। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस का पांचवा कांड कौन सा है? अब आपको पांचवा कांड बताना है, तो कैसे बताएंगे? रट कर याद नहीं हो सकता। इसके लिए अभी जो मैंने सूत्र बताए थे उसी सूत्र को फॉलो करिए, वह क्रम से बनाए गए हैं। बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, लंका कांड, सुंदर कांड और इस तरह से। तो बायो अकस लव, ब बालकांड, यो अयोध्या कांड, बा यो अ अरण्य कांड, फिर क किष्किंधा कांड, स सुंदर कांड। तो पांचवा कांड आपको क्या मिला? सुंदर कांड। छठा फिर क्या मिले? अकस लव, छठा कांड लंका कांड, लवकुश कांड और लंका कांड, लवकुश नहीं लंका कांड, और इसके बाद लंका कांड के बाद सीधे उत्तर कांड आता है। तो इस तरह से जो बायो अकस लव है ये इस तरह से कांड बने हैं। तो पांचवा कांड आपको मिल गया है सुंदर कांड। तो पांचवा कांड क्या है? सुंदर कांड। आपको विकल्प मिल गया है, ब विकल्प आपका सही हो रहा है। तो आपको सही विकल्प मिल गया, सही विकल्प पे आप अपना निशान लगाएंगे, टिक करेंगे या उसे भरेंगे। इसी तरह से अगला प्रश्न है, इसमें से राम कथा का मार्मिक प्रसंग कौन सा है? राम कथा का सबसे मार्मिक प्रसंग जो पूछा गया है कौन सा है? नारद मोह है, अहिल्या उद्धार है, रावण वध है, चित्रकूट प्रसंग है। तो यहाँ पर जो मार्मिक है वह चित्रकूट प्रसंग है, क्योंकि चित्रकूट प्रसंग में बहुत सारी घटनाएं ऐसी हैं जो हृदय को छू लेती हैं, जिसलिए जिस कारण से इस प्रसंग को मार्मिक प्रसंग कहा गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज का अगला प्रश्न है, लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय कर सके, यह कथन किसका है? लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय कर सके, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसने दिया है? आचार्य शुक्ल ने दिया है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने दिया है, आचार्य रामविलास शर्मा ने दिया है, नामवर सिंह, डॉक्टर नामवर सिंह ने दिया है। इस तरह से यह चार नाम जो दिए गए हैं इसके आधार पर आप बता सकते हैं कि यह कथन जो है लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय कर सके, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दिया था। यह कथन हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दिया था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, ज्ञान भक्ति का विशद विवेचन रामचरितमानस के किस कांड में है? ज्ञान और भक्ति का विशद विवेचन किस कांड में है? बाल कांड में, लंका कांड में, उत्तर कांड में, अयोध्या कांड में। यहाँ सही विकल्प आपको मिल गया है, ज्ञान और भक्ति का विशद विवेचन उत्तर कांड में हुआ है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सूरदास की रचना में संस्कृत की कोमल कांत पदावली और अनुप्रासों की वह छटा नहीं है जो तुलसी की रचना में दिखाई पड़ती है। यह कथन किस आलोचक का है? तो यहाँ आलोचक के कथन भी पूछे जाते हैं, इससे संबंधित प्रश्न भी आज लेकर आए हैं, तो आपको इन प्रश्नों पर भी ध्यान देना चाहिए ताकि परीक्षा में किसी भी तरह से प्रश्न पूछे जाएं तो वह हम आसानी से कर सकें। वैसे पिछली बार परीक्षा में कुछ हटकर प्रश्न पूछे गए थे, उसी के आधार पर हम प्रश्नावली बना रहे हैं ताकि आपका नवीनतम पेपर जो आए वह इस प्रश्नावली से संबंधित हो। तो आप इसका अध्ययन जरूर करें, अध्ययन करें, हमें प्रोत्साहित भी करें, कमेंट करके हमें बताएं क्या आपको यह प्रश्नोत्तरी कैसी लग रही है। हम बार-बार अपेक्षा करते हैं कि आप हमें बताएंगे। इसी उद्देश्य से यह सारी श्रृंखला हम बना रहे हैं कि आपसे हम जुड़े रहें, आपके भाग्य निर्माण में थोड़ा अंशदान हमारा भी हो सके। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो यह जो कथन किसका है, सबसे पहले इसको समझ लेते हैं। तो यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। यह कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। अगला प्रश्न जो आज का है, दूल्ह राम सिय दुल्हीरी, दूल्ह राम सिय दुल्हीरी। यह उस समय का वर्णन है जब प्रभु राम मंच पर आ, आते हैं, बैठे हैं, उनका स्वयंवर रचा जा रहा है, स्वयंवर होने वाला है। उस समय की बात यह है। यह पंक्ति तुलसी के किस काव्य ग्रंथ की है? तो यह पंक्ति जो है तुलसी के किस काव्य ग्रंथ से ली गई है? तो सीधी सीधी बात है, गीत के रूप में है, गाया जा रहा है, तो गीतावली ही होगा। तो आपको ऐसे ही ध्यान देना है, गीतावली से है यह कथन, गीतावली से है। इसी तरह से अगला प्रश्न है, बालधि विशाल बिकराल ज्वाल जाल मानो लंक लीली को काल रस ना पसारी है। बालधि विशाल विकराल ज्वाल जाल मानो लंक लीली को कौल रस ना पसारी है। यह पंक्ति किस काव्य ग्रंथ में है? अब यह पंक्ति जो है किस काव्य ग्रंथ में है? तो यह देखिए बड़े ही सुर में कविता के रूप में पढ़ी जा रही है। बालधि विशाल, तो आपको सीधे सीधे समझ लेना है यह कवितावली से है, यह कवितावली से है।
अगला प्रश्न है, राम के बाल रूप की झांकी किस ग्रंथ में सर्वाधिक है? राम के बाल रूप की बचपन की झांकी जो है, बचपन का वर्णन किस ग्रंथ में तुलसीदास जी ने दिया है? बहुतायत दिया है, सर्वाधिक दिया है। कुछ भी प्रश्न पूछा जाए इसी तरह से आप इसका उत्तर लगा सकते हैं, सही विकल्प लगाएंगे। तो राम के बालक रूप का जो है वर्णन कवितावली में वर्णित है। हमेशा याद रखेंगे, राम के बालक रूप की झांकी जो है कवितावली में ज्यादा दी गई है। कवितावली उत्तर सही होगा। अगला प्रश्न है, अवधेश के बालक चारि सदा तुलसी मन मंदिर में बिहरे, कबहू शशि मांगति आरी करे, कबहू प्रतिबिंब निहारी डरे, कबहू करे ताल बजाय के नाचत, मातु सब मन मोद हरे। इस तरह से जो यह पंक्तियां हैं बहुत ही सुंदर हैं, हृदय को छू लेती हैं। यह पंक्ति किस काव्य ग्रंथ से है? अवधेश के बालक चार सदा, तो यह पंक्ति भी कवितावली से है। यह पंक्ति कवितावली से है, आप अवधेश के बालक चार सदा। इसी तरह से अगला प्रश्न आपके सामने आ गया है, केशव कहीं न जाए का कहिए, पंक्ति किस कवि की है? केशव कवि न कहीं न जाए का कहिए, पंक्ति किस कवि की है? तो आप तुरंत लगाएंगे। यह पंक्ति बहुत बार पूछी जा रही परीक्षा में। यह पंक्ति तुलसीदास जी ने कही है। यह पंक्ति तुलसीदास जी ने कही है। और यह भी प्रश्न बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है, तो आशा है कि कभी और पूछा जा सकता है। अब लो नसानी अब न नसे हो, पंक्ति किस काव्य ग्रंथ से है और किसने कही है? तो किसने कही है तो आपको पता हो गया कि तुलसीदास जी ने कही। लेकिन जब पूछा जाए किस काव्य से है, किस ग्रंथ से है, अब लो नसानी अब न नसे हो, तो यह विनय पत्रिका से वर्णित की गई है। यह पंक्ति विनय पत्रिका से वर्णित है। इसी तरह से अगला प्रश्न है, तुलसी के किस काव्य ग्रंथ में शांत रस की प्रधानता है? तुलसी के किस काव्य ग्रंथ में शांत रस की प्रधानता है? कवितावली में, विनय पत्रिका में, दोहावली में, रामचरितमानस में। तो आप तुरंत बताएंगे तो शांत रस की प्रधानता विनय पत्रिका में है, जो राम के दरबार में भेजने के लिए लिखा था, राम के दरबार में भेजने के लिए लिखा गया था। इसी तरह से अगला प्रश्न है, जाके प्रिय न राम वैदेही पद किस पुस्तक में है? जाके प्रिय न राम वैदेही पंक्ति जो है विनय पत्रिका में वर्णित है, विनय पत्रिका से है। यह भी पंक्ति विनय पत्रिका से ही है। इसी तरह से अगला प्रश्न है, तुलसीदास की भक्ति किस प्रकार की है? तुलसीदास की भक्ति अगर पूछी जाए तो किस प्रकार की है? सख्य भाव की, दास्य भाव की, पुष्टि मार्ग की, माधुर्य भाव की। तो यहाँ पर पुष्टि मार्ग सूरदास थे, सख्य भाव सूरदास थे। दास्य तब वो थे जब वह वल्लभाचार्य के संपर्क में नहीं आए थे। तो माधुर्य तो मीराबाई की है। इस तरह से आप देखें तो दास्य भाव की भक्ति तुलसीदास ने की है। तो यहाँ पर ब विकल्प आपका सही होगा, दास्य भाव की भक्ति तुलसीदास ने की है। अगला प्रश्न आपके सामने आ गया है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास किस दार्शनिक मत के भक्त कवि थे? तुलसीदास किस दार्शनिक मत के भक्त कवि थे? तो तुलसीदास किस दार्शनिक मत के भक्त कवि थे? तो आप तुरंत समझ गए होंगे तुलसीदास की भक्ति किस दार्शनिक मत के भक्त कवि थे। तो तुरंत आप बताएंगे अद्वैतवाद है, द्वैतवाद है, शुद्धाद्वैतवाद है, विशिष्टाद्वैतवाद है। तो यहाँ पर आपको तुरंत मिल गया है कि तुलसीदास विशिष्टाद्वैतवाद के भक्त कवि थे, विशिष्टाद्वैतवाद। इसी तरह से अगला प्रश्न है, रामचरितमानस का महत्व आज किस कारण से है? रामचरितमानस का महत्व भक्ति साधना के कारण, राम की लीला गायन के कारण, जीवन मूल्यों के कारण, सगुण भक्ति के कारण, जीवन मूल्यों के कारण या सगुण भक्ति के कारण। तो यहाँ पर रामचरितमानस की आज भी प्रासंगिकता है तो जीवन मूल्यों के कारण है। जीवन जीने के इसमें कई नियम बताए गए हैं, सफलता के नियम बताए गए हैं, इसलिए जीवन के लिए बहुत बहुमूल्य है, इसलिए आज इसकी प्रासंगिकता है, महत्व है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। राम भक्ति काव्य परंपरा में दाम्पत्य मूलक उपासना को लेकर चलने वाली श्रृंगारी भावना के प्रवर्तक कौन थे? अग्रदास, नाभादास, रामचरण दास, केशवदास। तो यहाँ पर राम भक्ति परंपरा में अगर बात करें तो कौन इस तरह का कवि था? तो आप तुरंत समझ गए होंगे, रामचरण दास ही ऐसे कवि माने जाते हैं। ऐसे कवि कौन माने जाते हैं? रामचरण दास माने जाते हैं। तो आपको सही विकल्प लगा लेना है, रामचरण दास माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से तुलसी की रचना कौन सी है? कविप्रिया, वैराग्य संदीपनी, भैरव नायिका भेद, अनेकार्थ मंजरी। तो वैराग्य संदीपनी कवि तुलसीदास की रचना है। वैराग्य संदीपनी ही कवि तुलसीदास की रचना है, क्योंकि कवि प्रिया जो है केशवदास की है। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस का प्रारंभ तुलसी ने कहाँ किया था? यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। रामचरितमानस का प्रारंभ तुलसी ने कहाँ किया था? तो सीधे सीधे आपको उत्तर देना है कि अयोध्या से किया था, अयोध्या में किया था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। राम भक्ति शाखा के अंतर्गत बैरागी दल का गठन किसने किया? रामानंद ने, तुलसीदास ने, नाभादास ने, नरहरदास ने। बैरागी दल का गठन किसने किया? तो बैरागी दल जब पूछा जाए तो बैरागी दल का गठन रामानंद ने किया। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से रामानुजाचार्य द्वारा प्रवर्तित उस संप्रदाय का नाम बताइए जिसमें राम भक्ति का विधान है। तो राम भक्ति का विधान जिसमें है वह है श्री संप्रदाय, चैतन्य संप्रदाय, वल्लभ संप्रदाय, हरदासी संप्रदाय। तो वह संप्रदाय है श्री संप्रदाय। विकल्प अ आपका सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। राम तारक मंत्र के रचयिता कौन माने जाते हैं? राम तारक मंत्र, तो यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। राघवानंद जी, रामानंद जी, रामानुजाचार्य, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राम तारक मंत्र जब भी पूछा जाए तो रामानंद जी इसके रचयिता हैं। रामानंद जी इसके रचयिता माने जाते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, धनुष बाणधारी राम के लोकरक्षक स्वरूप की उपासना उत्तर भारत में किसने प्रचलित की? तुलसीदास ने, रामानंद ने, रामानुजाचार्य ने, अलवार भक्त ने। इस तरह से धनुष बाणधारी की बात की जा रही है तो धनुष बाणधारी राम के लोक रक्षक, लोगों की रक्षा करने वाले लोक रक्षक स्वरूप की उपासना किसने की थी? रामानंद ने की थी। ब विकल्प आपका सही है, रामानंद ने की थी। इसी तरह से अगला प्रश्न है, भक्ति का मार्ग ऊंच नीच सबके लिए खोलने का श्रेय आचार्य शुक्ल ने किसको दिया? आचार्य शुक्ल ने यह मार्ग किसे दिया? तो आप इसको कहेंगे यह मार्ग किसे दिया आचार्य शुक्ल ने?
कबीर को, तुलसी को, रामानंद को, शंकराचार्य को। यह मार्ग किसे दिया? कबीर को, तुलसी को, रामानंद को, शंकराचार्य को। तो चार विकल्प हैं जिसमें से एक विकल्प सही है। तो शुक्ल ने यह श्रेय रामानंद को दिया। यह श्रेय किसे दिया है? रामानंद जी को दिया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आज का है, अंगद पैज नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? अंगद पैज नामक ग्रंथ के रचयिता की बात की जा रही है। विष्णुदास, ईश्वरदास, अग्रदास, सुंदरदास। तो अंगद पैज जब बात की जाए तुरंत आप समझ लेंगे कि कौन सही है, ईश्वरदास। ईश्वरदास इसके रचयिता कौन है? ईश्वरदास जी हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। रामाष्टयाम, रामाष्टयाम के रचयिता का नाम बताइए। ईश्वरदास, मुनि लावण्य, अग्रदास, हृदयराम। रामाष्टयाम के रचयिता जो माने जाते हैं वह हैं अग्रदास जी। कौन माने जाते हैं? अग्रदास जी। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अवध विलास के रचयिता का नाम बताइए। अवध विलास के रचयिता का नाम बताइए। केशवदास, प्राणचंद चौहान, परशुराम देव, लालदास। तो अवध विलास के रचयिता जब पूछा जाए तो तुरंत आपको बता देना है लालदास जी इसके रचयिता हैं। कौन है? लालदास जी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है हनुमान नाटक। हनुमान नाटक के रचयिता इनमें से कौन है? तो सही विकल्प आपके सामने आ गया है। चार विकल्प हैं जिसमें से एक विकल्प सही है, माधवदास, ईश्वरदास, कपूरचंद्र, त्रिखा, हृदय राम। तो आप तुरंत विकल्प लगाएंगे, हृदय राम जी हनुमान नाटक के रचयिता हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से तुलसी की उस रचना का नाम बताइए जो कवित्त सवैया शैली में लिखी गई है। इनमें से तुलसी की वह रचना बताना है जो कवित्त और सवैया शैली में लिखा गया। रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, दोहावली। इस तरह से तुलसीदास ने जो कवितावली लिखा है कवित्त और सवैया शैली में लिखा गया है। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने आ गया है जो इस प्रकार से है, राम दरबार में भेजने के लिए तुलसी ने किस ग्रंथ की रचना की है? राम के दरबार में भेजने के लिए तुलसी ने किस ग्रंथ की रचना की है?
रामचरितमानस की, दोहावली की, बरबई रामायण की, विनय पत्रिका की। तो यहाँ यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि राम के दरबार में ऐसा कौन सा ग्रंथ था जिसे तुलसीदास ने राम के दरबार में भेजने के लिए रचना की थी। तो वह राम के दरबार में भेजने के लिए जिस ग्रंथ की रचना की, विनय पत्रिका की थी। उसमें उन्होंने निवेदन किया था कि यह आपके लिए है, निवेदन किया है, राम के दरबार में भेजने के लिए दिया था। इसी तरह से अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना तुलसी की नहीं है? अब यहाँ तुलसी की जो रचना नहीं है उसके बारे में बताना है कि कौन सी रचना है तुलसी की नहीं है। पार्वती मंगल, जानकी मंगल, बरबई रामायण, रुक्मणी मंगल। तो ये रचना रुक्मणी मंगल जो है वह तुलसीदास की नहीं है। इसको हमेशा याद रखेंगे, रुक्मणी मंगल जो तुलसीदास की नहीं है। इसी तरह से अगले प्रश्न है, इनमें से किस काव्य ग्रंथ में तुलसी ने ब्रज भाषा का प्रयोग किया है? अब तुलसीदास ने किस ग्रंथ में ब्रज भाषा का प्रयोग किया है? तो आप ब्रज भाषा का जब भी पूछा जाए तुरंत आप बता पाएंगे ब्रज भाषा का प्रयोग किसमें किया है। विनय पत्रिका में, कवितावली में, गीतावली में और उपयुक्त सभी में। तो उन्होंने जो है विनय पत्रिका में भी ब्रज किया है, कवितावली में भी किया है, गीतावली में भी किया है। तो यहाँ सही विकल्प आपके सामने आ जाता है, उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी। इसी तरह से अगला प्रश्न है, आरती कीजे हनुमान लला की, यह पंक्ति किस कवि की है? तुलसीदास की, रामानंद की, अग्रदास की, लालदास की। आरती कीजे हनुमान लला की, बहुत ही अच्छी पंक्ति है। यह पंक्ति के रचयिता कौन माने जाते हैं? इस पंक्ति के रचयिता जो माने जाते हैं वह हैं रामानंद जी। वह कौन है? रामानंद जी माने जाते हैं। इसी तरह से अगला प्रश्न है सामने, श्री रामार्चन पद्धति ग्रंथ के रचयिता कौन है? शंकराचार्य, तुलसीदास, अग्रदास, रामानंद। तो रामार्चन पद्धति के जो पूछा जाए, श्री रामार्चन पद्धति के जब भी पूछा जाए तुरंत आपको बता देना है कि रामानंद जी इसके रचयिता हैं। रामानंद जी इसके रचयिता हैं, रामार्चन पद्धति के रचयिता रामानंद जी हैं। अगला प्रश्न है, रामानंद संप्रदाय की प्रसिद्ध गद्दी राजस्थान में कहाँ है?
रामानंद संप्रदाय की प्रसिद्ध गद्दी राजस्थान में कहाँ मानी गई है, कहाँ है? तो चार विकल्प दिए गए हैं, जयपुर है, अजमेर है, गलताजी है, जोधपुर है। तो गलताजी जो है रामानंद की गद्दी है। गलताजी जो है रामानंद की गद्दी राजस्थान में मानी गई है। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। तपसी शाखा के प्रवर्तन किसने किया? तपसी शाखा के प्रवर्तन किसने किया? तो सही विकल्प आपके सामने है कीलदास, रैदास, कृष्णदास, अनंतानंद। तो यहाँ पर कीलदास सही विकल्प है, अविकल्प है कीलदास। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। मूल गोसाई चरित्र के रचयिता कौन हैं? मूल गोसाई चरित्र के रचयिता कौन है? तो आपको बताना है, चार विकल्प दिए गए हैं, नाभादास जी, नंददास जी, प्रियादास जी, बेनी माधव दास। तो यहाँ पर बेनी माधव दास जो है मूल गोसाई चरित्र के रचयिता माने जाते हैं, मूल गोसाई चरित्र के रचयिता माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसी के जीवन चरित्र को जानने के लिए कौन सा ग्रंथ सर्वाधिक उपयुक्त है? अगर तुलसी का जीवन चरित्र जानना है तो उसमें से कौन सा ग्रंथ सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है? तो उस ग्रंथ का नाम आप यहाँ देख सकते हैं। चार नाम दिए गए हैं, रामचरितमानस, मूल गोसाई चरित, कवितावली और विनय पत्रिका। तो यहाँ पर सही जो है मूल गोसाई चरित उनके जीवन के बारे में विस्तृत वर्णन करता है। यह ग्रंथ मूल गोसाई चरित उनके जीवन के बारे में विस्तृत बात बताता है। इसलिए तुलसीदास जी के जीवन के बारे में अगर जानना है तो मूल गोसाई चरित पूरा पढ़ सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसी की किस रचना में उनके जीवन से संबंधित वृत्तांत अधिक हैं? रामचरितमानस में, विनय पत्रिका में, कवितावली में, दोहावली में। तुलसी के जीवन से संबंधित उनके किस रचना में ज़्यादा मिलते हैं, उनके वर्णन ज़्यादा मिलते हैं? तो सही विकल्प है कवितावली में उनके जीवन से ज़्यादा वर्णन मिलते हैं, उनके जीवन के बारे में वृत्तांत मिलते हैं कवितावली में। इसी तरह से अगला प्रश्न है, तुलसीदास का समय इनमें से क्या है? तुलसीदास का समय जब पूछा जाए तो तुरंत बता देना है कि इनका समय जो है, सही समय अगर पूछा जाए तो सही समय है 1532 से 1623 ईस्वी। इनके बारे में कहा गया है, संवत 1680 अस्सी गंग के तीर, श्रावण शुक्ला सप्तमी तुलसी तजव शरीर। अर्थात श्रावण मास की सप्तमी को तुलसी ने अपना शरीर त्याग दिया था।
असी गंग के तीर, काशी के असी गंग के तीर, गंगा के किनारे, गंगा के किनारे अस्सी घाट के किनारे गंगा के तीर पर उन्होंने अपना शरीर त्यागा था। इसी तरह से यहाँ सही विकल्प आपको मिल गया है। सही विकल्प अ है, अ 1532 से 1623। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आचार्य तुलसी ने तुलसी का जन्म स्थान कहाँ माना है? आचार्य तुलसी ने तुलसी का जन्म स्थान जो माना है वह कहाँ माना है? शोरों में, रामपुर में, राजापुर में, सीही में। तो तुलसी ने, तुलसी ने अर्थात शुक्ल ने तुलसी का जन्म राजापुर में माना है। कहाँ माना है? राजापुर में माना है। स विकल्प आपका सही है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अस्थि चर्ममय देह मम तामय ऐसी प्रीत, यह कथन किसका है? तुलसी का, हुलसी का, रत्नावली का, कबीर का। तो यहाँ पर आप देखेंगे तुलसी की पत्नी रत्नावली थी और उन्होंने ही यह तुलसी को कहा था जब वह बारिश होते हुए गंगा नदी को पार करके अपनी पत्नी के यहाँ पहुँचे तो उन्होंने कहा था कि इस अस्थि और चर्म की देह से आपको इतना प्रीति है, अगर इतनी प्रीति आपको प्रभु से होती तो अब तक आपका जीवन सार्थक हो गया होता। इस तरह से उन्होंने दुत्कारा था। तो यह कथन किसका है? रत्नावली का। हमेशा याद रखना है, यह कथन रत्नावली का है। तुलसीदास के लिए कहा गया था। उसी दिन से तुलसीदास ने अपनी भक्ति जो है प्रभु के तरफ लगाई और आज महान ज्ञानी बन गए। इस तरह से काशी में तुलसी ने किस, अगला प्रश्न है, काशी में तुलसी ने किस गुरु के पास रहकर विद्या अध्ययन किया था? नरहर दास के पास, शेख सनातन के पास, गंगाराम ज्योतिषी के पास, महंत राघवानंद के पास। तो काशी की बात जब की जाए तो काशी में उन्होंने शेख सनातन के पास रहकर यह ज्ञान प्राप्त किया था, विद्या अध्ययन किया था। किसके पास? शेख सनातन के पास रहकर विद्या अध्ययन किया था। अगला प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने तुलसी के प्रमाणिक ग्रंथों की संख्या कितनी मानी है? यह प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल विद्यापति के, तुलसी के, नाभादास के ग्रंथों को पूछा जा रहा है। यह परीक्षा पूछने का ट्रेंड बदल गया है। इन ग्रंथों की संख्या भी पूछी जा रही, तो हमें लगता है कि ग्रंथों की संख्या भी हमें पता रहनी चाहिए। तो आचार्य शुक्ल ने तुलसीदास के कितने ग्रंथों को प्रमाणित माना है?
दस, बारह, बाईस, आठ। तो तुलसीदास के बारह ग्रंथों को प्रमाणित माना है। आचार्य तुलसी शुक्ल ने तुलसी के बारह ग्रंथों को प्रमाणित माना है। अगला प्रश्न है, इनमें से तुलसी के समकालीन कौन थे? अब यहाँ तुलसी के समकालीन बताना है आपको। रहीम थे, नंददास थे, सूरदास थे, उपयुक्त सभी थे। तो तुलसी के समकालीन जो थे, रहीम भी हैं, नंददास भी हैं, सूरदास भी हैं, उपयुक्त सभी हैं। तो आपका विकल्प जो है सही विकल्प द विकल्प होता है, उपयुक्त सभी उनके समकालीन थे। अगला प्रश्न है, बरबई रामायण की रचना तुलसी ने किसके आग्रह पर की थी? बरबई रामायण की रचना तुलसी ने किसके आग्रह पर की थी? मीरा के आग्रह पर, रहीम के आग्रह पर, केशव के आग्रह पर और सूरदास के आग्रह पर। तो बरबई रामायण की रचना तुलसी ने रहीम के आग्रह पर की थी, रहीम के आग्रह पर की थी। अगला प्रश्न है, तुलसी की गीतावली किस कवि की रचना से प्रभावित है? तुलसी की गीतावली सूरदास की रचना से प्रभावित है, सूरदास से प्रभावित है। तुलसी की गीतावली सूरदास से प्रभावित है। बसो मेरे नयनन में नंदलाल, यह पद किसका है? सूरदास का, नंददास का, रसखान का, मीराबाई का। बसो मेरे नयनन में नंदलाल। तो आप तुरंत सही विकल्प का चयन करेंगे। सही विकल्प है द मीराबाई। इसी तरह से मोर पखा सिर ऊपर रखी हूँ, गुंज की माल गरे पहिरोगी, कई बार परीक्षाओं में पूछा भी गया है। यह पंक्ति किस कवि की है? देव की, रसखान की, पद्माकर की, ग्वाल कवि की। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने आ गया है। यह पंक्ति रसखान की है, जिन्होंने कहा है कि मैं भी स्वांग रचाऊंगा, मोर पखा सिर ऊपर रखकर मैं भी स्वांग रचाऊंगा। इस तरह से प्रेम वाटिका। अगला प्रश्न है, प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है? भारतेंदु, रत्नाकर, रसखान, पद्माकर। तो प्रेम वाटिका जब पूछा जाए तुरंत आपको बता देना है यह पंक्ति रसखान की है। यह पंक्ति किसकी है? रसखान की। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, रसखान का जन्म कब हुआ था? 1508 ईस्वी, 1533 ईस्वी, 1618 ईस्वी, चौदह, सोलह सौ चौदह ईस्वी। तो रसखान का जन्म जब पूछा जाए तुरंत आप बताएंगे रसखान का जन्म 1533 ईस्वी में हुआ था। रसखान का जन्म 1533 ईस्वी में हुआ था। अगले प्रश्न पर चलते हैं।
या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहु पुर को तज डारो। या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहु पुर को तज डारो। यह तीनों लोकों को त्यागने की बात कर रहे हैं या लकुटी अरु कामरिया पर। तो यह पंक्ति किसकी है? तो सीधे सीधे यह पंक्ति किसकी है? जो एक ही मात्र रचना से प्रसिद्ध हो गए, रसखान जी, रसखान जी। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं, मीराबाई की भक्ति किस प्रकार की थी? अब यह भक्ति जो है एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, सूरदास की भक्ति, तुलसीदास की भक्ति, मीराबाई की भक्ति। तो भक्ति किस तरह की है यह जरूर याद करके जाना है कि एक प्रश्न आता ही है। यहाँ मीराबाई की भक्ति की बात की जा रही है, मीराबाई की भक्ति किस तरह की है? तो सबसे पहले जान लें कि मीराबाई की भक्ति माधुर्य भक्ति है, माधुर्य भक्ति है। सही विकल्प आपका होगा स, मीराबाई की भक्ति माधुर्य भक्ति है। लेकिन इसके साथ साथ आप जान लें, सबसे पहले जो सूरदास की भक्ति थी वह जब तक वल्लभाचार्य के संपर्क में नहीं आए थे उससे पहले की भक्ति दास्य भक्ति थी, लेकिन बाद में सूरदास की भक्ति सख्य भक्ति हो गई। और इसी तरह से अगर तुलसीदास की बात करें, तुलसीदास दास्य भक्ति के थे, दास्य भक्ति को अपनाते थे। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अष्टछाप की स्थापना का श्रेय किस आचार्य को है? वल्लभाचार्य को, विट्ठलनाथ को, हित हरिवंश दास को, रूप गोस्वामी को। तो यहाँ पर सही विकल्प है वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ को अष्टछाप की स्थापना का श्रेय जाता है। विट्ठलनाथ के चार शिष्य, विट्ठलनाथ द्वारा दीक्षित चार शिष्य और वल्लभाचार्य द्वारा दीक्षित चार शिष्य, आठ मिलकर अष्टछाप की स्थापना की गई थी। और इसके साथ ही अष्टछाप जो है श्रीनाथ जी के मंदिर में भजन और कीर्तन करने की रीति थी। इस तरह से यह अष्टछाप जो है Hindi_sahitya के लिए आठ कवियों की महान व्यवस्था को बताता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कृष्ण गीतावली के रचयिता कवि कौन है? तुलसीदास, सूरदास, नंददास, रसखान। तो कृष्ण गीतावली के रचयिता कवि कौन है? तो आप सीधे सीधे यहाँ पर भ्रमित नहीं होना है, क्योंकि गीतावली तुलसीदास ने भी लिखा है। तो यहाँ पर कृष्ण गीतावली की बात की जा रही है। राम भक्त होते हुए भी कृष्ण गीतावली लिखा तुलसीदास ने, इसीलिए यह प्रश्न पूछा जाता है। इसी कारण से यह प्रश्न पूछा जाता है कि कृष्ण का नाम सुनते ही सभी नंददास पे जाएंगे, रसखान पे जाएंगे, सूरदास पे जाएंगे। तो कृष्ण गीतावली जब पूछी जाए तो तुरंत आपको तुलसीदास बता देना है, कृष्ण गीतावली।
इसी तरह से अगला प्रश्न है हमारे सामने आ गया है, इनमें से अष्टछाप का कवि कौन है? ध्रुवदास, परमानंद दास, मदन मोहन, नाभादास। तो अष्टछाप के कवियों में परमानंद दास जी आते हैं। परमानंद दास जी जो किसके शिष्य थे? सूरदास के। सूरदास के शिष्यों का नाम इस तरह से है, बपसकूक, परमानंद दास, सूरदास, कृष्णदास और कुंभन दास। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नंददास की किस कृति पर मुग्ध होकर उन्हें जड़िया उपाधि दी गई है? तो ऐसा कहा जाता है, और कब गढ़िया और नंददास जड़िया। तो नंददास की किस कृति पर उन्हें जड़िया कब कहा जाता है? तो यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस प्रश्न को जो है ध्यान से देखना है कि नंददास की रास पंचाध्यायी, रास पंचाध्यायी कृति से उनका नाम जड़िया पड़ गया। और कब गढ़िया नंददास जड़िया। इसी तरह से रास पंचाध्यायी में किस छंद का प्रयोग किया गया है? अगला प्रश्न हमारे सामने है, रास पंचाध्यायी में किस छंद का प्रयोग किया गया है? तो सवैया का, पद का, दोहा का, रोला का। तो रास पंचाध्यायी में रोला छंद का प्रयोग किया गया है, रोला छंद का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न है, ध्रुवदास किस संप्रदाय के कवि हैं? ध्रुवदास किस संप्रदाय के कवि हैं? तो चार संप्रदाय यहाँ दिए गए हैं, वल्लभ संप्रदाय, निम्बार्क संप्रदाय, राधा वल्लभ संप्रदाय, चैतन्य संप्रदाय। तो आपको सीधे सीधे उत्तर बताना चाहते हैं कि आप इसका उत्तर आप लिखेंगे, ध्रुवदास जो है राधा वल्लभ संप्रदाय से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इन मुसलमान हरिजनन पे कोटिन हिंदू वारिये, भारतेंदु जी ने यह पंक्ति किस कवि के लिए कही है? किस कवि के लिए कही है? इन मुसलमान हरिजनन पे कोटि कोटिक हिंदू वारिये, अर्थात किसी एक कवि के लिए यह कहा है। तो भारतेंदु जी ने यह रसखान के लिए प्रयोग किया गया है। किसके लिए प्रयोग किया है? रसखान के लिए, कि मुसलमान होते हुए भी कृष्ण की जो छवि छवि रसखान जी ने उकेरी है, शायद कोई हिंदू, हजार हिंदू कभी मिलकर भी नहीं उकेर पाए हैं। इस तरह से यह पंक्ति रसखान की है।
रसखान के लिए भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने बताया है। रसखान के दीक्षा गुरु कौन थे? अगला प्रश्न है, रसखान के दीक्षा गुरु कौन थे? गोस्वामी विट्ठलनाथ, वल्लभाचार्य, माधवाचार्य, स्वामी हरिदास। तो रसखान के दीक्षा गुरु की जब बात की जाए तो आपको तुरंत समझ लेना है दीक्षा गुरु कौन है। रसखान के दीक्षा गुरु गोस्वामी विट्ठलनाथ जी हैं। मीरा का अंतिम समय किस मंदिर में व्यतीत हुआ था? अगला प्रश्न हमारे सामने है, मीरा का अंतिम समय किस मंदिर में व्यतीत हुआ था? द्वारिकाधीश मंदिर में, श्रीनाथ जी के मंदिर में, रणछोड़ मंदिर में, बिहारी जी के मंदिर में। तो मीरा का जो है, जो सबसे ज़्यादा प्रयोग हुआ है मीरा का, वह हुआ है रणछोड़ दास जी के मंदिर में। मीरा रणछोड़ दास की दीवानी थी, इसी तरह से उन्हीं के मंदिर में रहकर उन्होंने अपना जीवन यापन किया, भजन और कीर्तन किया। अगले प्रश्न पर चलते हैं, किस संप्रदाय में गद्दी सेवा का विधान है? वल्लभ संप्रदाय में, सखी संप्रदाय में, राधा वल्लभ संप्रदाय में, गौड़ी संप्रदाय में। किस संप्रदाय में गद्दी से संबंधित विधान है? यहाँ पर सही विधान जो है वह है राधा वल्लभ संप्रदाय में गद्दी प्रथा का विधान है, राधा वल्लभ संप्रदाय में। अगला प्रश्न है, संतन को कहाँ सीकरी सो काम, आवत जात पनहिया टूटे बिसर गयो हरिनाम। यह प्रसिद्ध पंक्ति किसकी है? संतन को कहाँ सीकरी सो काम, आवत जात पनहिया टूटे बिसर गयो हरिनाम। यह पंक्ति जो है कुंभन दास के लिए प्रयोग की गई है। कुंभन दास के लिए, कुंभन दास जी ने कही किस प्रसिद्ध पंक्ति किसकी है? तो कुंभन दास की यह प्रसिद्ध पंक्ति है कि फतेहपुर सीकरी जाने की, सीकरी सो कहाँ काम, आवत जात पनहिया टूटे बिसर गयो हरिनाम। संतन को, हम संतन को सीकरी सो काम, इस तरह से इन्होंने कहा था। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन गोस्वामी विट्ठलनाथ का शिष्य नहीं था? अब गोठा गोस्वामी विट्ठलनाथ का शिष्य कौन नहीं था? सूरदास, छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, नंददास। अब विट्ठलनाथ का शिष्य नहीं है तो विट्ठलनाथ के चार शिष्य थे बिनच गोछी, तो गोविंद स्वामी हैं, छीत स्वामी हैं, नंददास हैं और चतुर्भुज दास हैं। तो यह सूरदास विकल्प जो आपका है वह विट्ठलनाथ का शिष्य नहीं है। इस तरह से आप बता सकते हैं कि सूरदास वल्लभाचार्य के शिष्य थे, विट्ठलनाथ के शिष्य नहीं थे।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, श्रीमद् भागवत पुराण में इनमें से किसका उल्लेख नहीं है? कृष्ण का नहीं है, राधा का नहीं है, गोपी का नहीं है, ग्वाल का नहीं है। श्रीमद् भागवत में किसका उल्लेख नहीं है? तो सीधे सीधे आप जान लीजिए, श्रीमद् भागवत में कहीं भी राधा का उल्लेख नहीं है, राधा का उल्लेख नहीं है, क्योंकि यह इसीलिए पूछा जाता है कि जहाँ कृष्ण होंगे वहाँ राधा होंगी, लेकिन भागवत में, भागवत पुराण में जब बात की जाए तो राधा का उल्लेख नहीं मिलता है, इसीलिए यह प्रश्न पूछा जाता है। भ्रमर गीत में कौन सा रस प्रमुख है? शांत रस, संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार, वात्सल्य रस। अब भ्रमर गीत की बात की जा रही है कि भ्रमर गीत में कौन सा रस प्रमुख है, तो तुरंत आपको बता देना है कि भ्रमर गीत की बात तब की जाती है जब कृष्ण गोकुल चले जाते हैं। जब कृष्ण गोकुल चले जाते हैं, गोपिकाएं वहां रहती हैं, ब्रज में रहती हैं, तो वह वियोग में जो बातें कही हैं वह भ्रमर गीत में वर्णित है। तो वियोग श्रृंगार का वर्णन किया गया है, इसमें वियोग श्रृंगार का वर्णन किया गया है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। गदाधर भट्ट किस संप्रदाय के कवि हैं? गदाधर धर भट्ट किस संप्रदाय के कवि हैं? तो तुरंत आपको बताना है, यह कवि चैतन्य संप्रदाय, सखी संप्रदाय, वल्लभ संप्रदाय, राधा वल्लभ संप्रदाय। तो यह कवि जो है चैतन्य संप्रदाय के कवि हैं, चैतन्य संप्रदाय के कवि हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कृष्ण भक्ति के लिए परिवार जन की प्रताड़ना किसने सहन की? कृष्ण भक्ति के लिए परिवार जन की प्रताड़ना किसने सहन की? रसखान ने, नंददास ने, मीराबाई ने, सहजोबाई ने। यहाँ पर सही विकल्प है स, मीराबाई ने अपने परिवारजनों की प्रताड़ना सही कृष्ण भक्ति के लिए, और अंत में परिवारजन इनसे रुष्ट होकर इन्हें विष का प्याला भी दे देते हैं। तो इस पर एक पंक्ति बनती है, मीरा ने पिया विष का प्याला, विष को भी अमृत कर डाला। तो इस तरह से मीरा ने वह विष का प्याला पी लेती हैं। परिवारजन के प्रताड़ित करने के बाद भी उन पर वह नाराज नहीं होती हैं और अपने प्रभु की भक्ति में लीन हो जाती हैं। विष भी उनको कोई असर नहीं करता है। इस तरह से इसको याद रखना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। पुष्टि मार्ग के संस्थापक आचार्य कौन थे?
अब पुष्टि मार्ग के संस्थापक आचार्य की बात की जा रही है तो सीधे सीधे आप याद रखेंगे रामानुजाचार्य, वल्लभाचार्य, विट्ठलनाथ, स्वामी हरिदास। तो पुष्टि मार्ग के जो आचार्य हैं वो वल्लभाचार्य माने जाते हैं। पुष्टि मार्ग के आचार्य कौन माने जाते हैं? वल्लभाचार्य जी माने जाते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, सूरदास किस रस का कोना कोना झांक आए हैं? सूरदास किस रस का कोना कोना झांक आए हैं, यह पंक्ति किसने कही है? तो यह पंक्ति आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कही है। सूरदास वात्सल्य का कोना कोना झांक आए हैं। सूरदास वात्सल्य का कोना कोना झांक आए हैं, इस तरह से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलेंगे। श्रृंगार रस मंडन किसकी रचना है? वल्लभाचार्य की, विट्ठलनाथ की, नंददास की, ध्रुवदास की। तो यहाँ पर श्रृंगार रस मंडन की बात की जा रही है, तो श्रृंगार रस मंडन जब कहा जाए तो किसकी रचना है? विट्ठलनाथ की रचना है। आपको तुरंत याद रखना है, विट्ठलनाथ की रचना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। संख्या की दृष्टि से सर्वाधिक रचनाएं कृष्ण भक्त कवियों में किसकी है? तो संख्या के दृष्टि से जब पूछा जाए सर्वाधिक रचनाएं कृष्ण भक्त कवियों की, लगभग 50 रचनाएं मिलती हैं ध्रुवदास की। ध्रुवदास की लगभग 50 रचनाएं मिलती हैं जो सर्वाधिक मानी जाती हैं। इसी तरह से सूरदास ने कृष्ण के किस रूप का चित्रण किया है? लोकरक्षक रूप का, लोकरंजक रूप का, योगेश्वर का, परब्रह्मा का। सूरदास ने जो कृष्ण का छवि वर्णित किया है वह छवि है लोकरंजक की। लोकरंजक की। कृष्ण की छवि कैसी है? लोकरंजक की। इसी तरह से अगला प्रश्न है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, यह पंक्ति किसकी है? मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, यह पंक्ति उन्हीं की है, प्रेम की दीवानी मीरा की। प्रेम की दीवानी मीरा की। चाहे बसो मेरे नयनन में नंदलाल, चाहे मेरे तो गिरधर गोपाल, इस तरह नंदलाल गोपाल सब उन्होंने ही कहे हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। सर्वाधिक तर्कशीला गोपियां किस कवि की हैं? तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे, जब तर्कशीला और ज्ञानशीला की बात की जाए तो सर्वाधिक तर्कशीला और ज्ञानशीला की बात की जाए तुरंत आप बताएंगे नंददास की गोपियां चतुर हैं, चालाक हैं।
तर्कशीला हैं। इस तरह से यह सही विकल्प आपके सामने आ गया है। सर्वाधिक तर्कशीला गोपियां हैं नंददास की। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, साहित्य लहरी की विषय वस्तु क्या है? नायिका भेद है, छंद शास्त्र है, पर्याय कोश है, रस है। अब साहित्य लहरी जो पूछा गया, ग्रंथ के बारे में पूछा गया, सूरदास की रचना है साहित्य लहरी। साहित्य लहरी क्या है? तो साहित्य लहरी एक नायिका भेद रचना है। इसमें नायिकाओं के भेदों का वर्णन किया गया है। यह प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछा गया है। नायिका भेद के लिए प्रसिद्ध है साहित्य लहरी। इसी तरह से अगला प्रश्न है, भगवत कृपा के लिए वल्लभाचार्य जी ने कौन सा शब्द दिया है? कृपा, करुणा, पुष्टि, दया। तो भगवत कृपा के लिए कृष्ण ने जो शब्द दिए हैं वह है पुष्टि। भगवत कृपा कब होती है? जब आपके ज्ञान की, भक्ति की पुष्टि होती है। पुष्टि, इसलिए भगवत कृपा के लिए पुष्टि शब्द का चयन किया गया है। वल्लभाचार्य जी ने कौन सा शब्द दिया है? पुष्टि शब्द दिया है। अगला प्रश्न है, मीराबाई की भाषा किस कोटि में आती है? ब्रज भाषा में, राजस्थानी भाषा में, खड़ी बोली में, राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा। तो आपको द विकल्प सही दिया जाता है, क्योंकि राजस्थानी भाषा तो थी लेकिन मिश्रित ब्रज भाषा थी। राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा, मीराबाई की भाषा राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, ब्रह्मसूत्रों का अणुभाष्य, ब्रह्मसूत्रों का अणुभाष्य किस आचार्य ने लिखा है? किस आचार्य ने लिखा है? तो सही है, वल्लभाचार्य जी ने लिखा है। यह रचना किसने लिखी है? वल्लभाचार्य जी ने लिखी है। अगला प्रश्न है, गोसाई विट्ठल नाथ जी का जन्म कब हुआ था? गोसाई विट्ठल नाथ जी का जन्म कब हुआ था? 1500 ईस्वी में, 1515 ईस्वी में, 1600 ईस्वी में और 1615 ईस्वी में। तो गोसाई विट्ठल नाथ जी का जन्म सब जब भी पूछा जाए तो आप तुरंत बता देंगे पंद्रह पंद्रह। क्या बताएंगे? पंद्रह सौ पंद्रह, पंद्रह पंद्रह। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। रसखान की किस रचना में राधा कृष्ण को मलिन माली मानकर, मालिन मान, मालिन माली मानकर प्रेमोद्दान का वर्णन करते हुए प्रेम को गूढ़ तत्व का सूक्ष्म विवेचन किया गया है? सुजान रसखान में, दान लीला में, प्रेम वाटिका में, अष्टछाप में। रसखान की किस रचना में मालिन और माली मानकर, कृष्ण और राधा को मालिन और माली मानकर प्रेमोद्यान का, प्रेम उद्यान का वर्णन करते हुए प्रेम को गूढ़ तत्व का सूक्ष्म विवेचन किया गया है। इस तरह से यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण बन जाता है। रसखान की प्रेम वाटिका, तुरंत आप तर्क लगाएंगे, प्रेमोद्यान है, प्रेम का उद्यान है, उद्यान मतलब बगीचा, और बगीचा क्या है? वाटिका। इस तरह से तुरंत आप अर्थ लगाकर सही विकल्प आप चयन कर सकते हैं। प्रेम वाटिका में राधा और कृष्ण को मालिन और माली मानकर, मालिन राधा और माली कृष्ण। मीराबाई का समय इनमें से क्या है? तो मीराबाई का समय इनमें से क्या है? पंद्रहवीं सदी, सोलहवीं सदी, सत्रहवीं सदी, कोई नहीं। तो मीराबाई का समय जो पूछा गया है उसे आप तुरंत बताएंगे सोलहवीं सदी। सोलहवीं सदी बताया गया है। मीराबाई का समय सोलहवीं सदी बताया गया है। सती बोलिए या सदी बोलिए, सदी शब्द शुद्ध है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सी रचना नंददास की नहीं है? अब यहाँ नंददास की रचना नहीं है। अभी आपने ऊपर देखा है प्रेम वाटिका, प्रेम वाटिका किसकी रचना थी? रसखान की। तो द विकल्प आपका सही होगा। कौन सी रचना नहीं है? द विकल्प, प्रेम वाटिका रसखान की रचना नहीं है, द है सही। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। वृंदावन में मीरा की भेंट किस कृष्ण भक्त से हुई? रूप गोस्वामी से हुई, जीव गोस्वामी से हुई, वल्लभाचार्य से हुई, विट्ठलनाथ जी से हुई। वृंदावन में मीरा की भेंट किस कृष्ण भक्त से हुई? वृंदावन में मीरा की भेंट किससे हुई थी? जीव गोस्वामी से। मीरा की भेंट किससे हुई थी? जीव गोस्वामी से हुई थी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। युगल शतक किस संप्रदाय से संबंधित है? हरिदासी संप्रदाय से, निम्बार्क संप्रदाय से, वल्लभ संप्रदाय से, चैतन्य संप्रदाय से। युगल शतक की जब बात की जाए तुरंत आप बता देंगे निम्बार्क संप्रदाय से संबंधित है। युगल शतक निम्बार्क संप्रदाय से संबंधित ग्रंथ है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। सूरदास के उस ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें रीत निरूपण है। अब सूरदास भक्ति काल के कवि हैं, लेकिन यहाँ रीत काल की बात कर, कर किए हैं। रीत काल की बात के लिए उन्हें बताया गया है, तो वह कौन सा ग्रंथ है? तो सूरदास का साहित्य लहरी जो है रीत निरूपक ग्रंथ है माना जाता है। साहित्य लहरी रीत निरूपक ग्रंथ माना जाता है।
इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन कवि जन्म काल के अनुसार सबसे पहले क्रम पर होना चाहिए? चार कवि दिए गए हैं, इनमें जन्म काल के आधार पे कौन कवि सबसे पहले होना चाहिए? तो आपको सही विकल्प मिल गया है। जन्म काल के आधार पर जब याद करना पड़े तो जन्म काल के आधार पर कुंभन दास सबसे पहले आते हैं। इन कवियों में कुंभन दास सबसे पहले आते हैं। अगला प्रश्न है, गौरांग का संबंध किस संप्रदाय से था? गौरांग का संबंध किस संप्रदाय से था? सखी संप्रदाय से, राधा वल्लभ संप्रदाय से, चैतन्य संप्रदाय से, वल्लभ संप्रदाय से। तो गौरांग आप देख रहे हैं, तो गौरांग जब भी पूछा जाए तुरंत आपको बता देना है कि चैतन्य संप्रदाय से इसका संबंध है। किससे है? चैतन्य संप्रदाय से। अगला प्रश्न है, आगे होने वाले कवियों के श्रृंगार और वात्सल्य की उक्तियां सूर की जूठी सी जान पड़ती हैं, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है? आगे होने वाले कवियों के श्रृंगार और वात्सल्य की उक्तियां सूर की जूठन सी लगती हैं, अर्थात ऐसे लगता है जैसे वह सूर का ही जूठन हो, सूरदास का ही हो। हरि हरिप्रसाद हजारी प्रसाद द्विवेदी ने यह कहा है, विजेंद्र स्नातक ने कहा है, डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। तो आपको सही विकल्प बता दें, ऐसे कथन सदैव कौन कहता है? शुक्ल जी कहते हैं, शुक्ल जी ने कहा है। ऐसे कथन कौन कहता है? शुक्ल जी कहते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ही सही होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सुदामा चरित के रचयिता इनमें से कौन है? रसखान जी हैं, सूरदास जी हैं, नरोत्तम दास जी हैं, ध्रुवदास जी हैं। सुदामा चरित के रचयिता कौन हैं? तो तुरंत आप बताएंगे सुदामा चरित जी नरोत्तम दास की रचना है, नरोत्तम दास की रचना है। एकमात्र रचना से परम भक्त बन गए, परम ज्ञानी बन गए नरोत्तम दास जी, प्रसिद्ध हो गए। एकमात्र रचना थी इनकी सुदामा चरित, जिसमें उन्होंने कहा है सुदामा के चरित्र के बारे में कुछ छंद लिखे हैं। छंदों को आज भी बड़े ही शौक से गाया जाता है कि दर पे सुदामा गरीब आ गया है, न तन पे है जो भी। इस तरह से उनके यह पद बहुत ही प्रसिद्ध हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। काहे को गोपीनाथ कहावत पद किसका है? काहे को गोपीनाथ कहावत पद किसका है? यह पद सूरदास का माना जाता है। यह पद किसका माना जाता है? सूरदास का माना जाता है। अगला है, अष्ट सखाओं के लीलात्मक स्वरूप आदि का विस्तार पूर्वक उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? अष्ट सखाओं के, तो आप तुरंत इसको बता देंगे किस ग्रंथ में मिलता है। रस प्रकाश में, भाव प्रकाश में, रस हाँ भक्त नामावली में, भक्तमाल में। अष्ट सखाओं का, अष्ट सखाओं का जो मिलता है रूप वह मिलता है भक्तमाल में। कहाँ मिलता है? भक्तमाल में। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, पूर्व मीमांसा भाष्य के रचनाकार कौन हैं? पूर्व मीमांसा भाष्य के रचनाकार कौन है? वल्लभाचार्य, जैमिनी, पतंजल, कणाद। तो यहाँ पर पूर्व मीमांसा की बात की जाए तुरंत आपको बता देना है कि अविकल्प सही है। पूर्व मीमांसा के रचनाकार वल्लभाचार्य जी हैं। कौन है? वल्लभाचार्य जी हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। वल्लभाचार्य के संपर्क में आने से पूर्व सूर किस भाव की भक्ति करते थे? तो सूर वल्लभाचार्य के संपर्क में आने से पहले, अभी मैंने वीडियो के शुरुआत में ही बता दिया था, दास रूप की भक्ति करते थे। वल्लभाचार्य के संपर्क से पहले दास से भक्ति करते थे। वल्लभाचार्य से संपर्क होने के बाद इनकी भक्ति का रूप सख्य भक्ति हो गया। इसी तरह से अगला प्रश्न जो है आज का, विमल बुद्धि गुण और की, जो यह गुण श्रीवनन धरे, सूर कवित सुन कौन कवि, जो नहीं सिर चालन करे। यह पंक्ति किसकी है? सूरदास की, नाभादास की, नंददास की, वल्लभाचार्य की। तो तुरंत आप बता देंगे यह पंक्ति नाभादास जी की है। यह पंक्ति किसकी है? नाभादास की। इसी तरह से भ्रमर गीत का मुख्य आधार क्या रहा है? द्वादश स्कंध, गीता, भगवत का दसम स्कंध और उपनिषद, भागवत का दसम स्कंध या उपनिषद। इस तरह से यहाँ भ्रमर गीत का मुख्य आधार भागवत का दसम स्कंध है, भागवत का दसम स्कंध है। इस तरह से आज की प्रश्नोत्तरी यहीं समाप्त करते हैं। अगले प्रश्नोत्तरी में भक्ति काल से ही कुछ और प्रश्नों को लेकर उपस्थित होंगे। आपको आज का वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इसी तरह से प्रश्नोत्तरी हमारे वीडियो चैनल पर रोज़ प्रसारित की जा रही, रोज़ दी जा रही है। आपकी तैयारी अच्छी हो सकती है। आप ये चैनल को सब्सक्राइब करके कंटिन्यूस हमारी क्लास में बने रहेंगे तो आपकी पूरी तैयारी कराने की जिम्मेवारी है। इसी तरह से आज यहीं समाप्त करते हुए आपको बोलते हैं धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।